हाय फ्रेंड्स, मैं Mahesh Solanki स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग देखने वाले हैं valuation of goods under custom. ठीक है, ये पार्ट नंबर टू है। अगर पार्ट नंबर वन आपने देखा नहीं है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में जाके उसका लिंक दे दिया है, तो प्लीज़ वो वाला वीडियो जाके पहले देख लीजिए, इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है। ठीक है, आज हम लोग देखने वाले हैं सर कि कभी-कभी अपने को दो exchange rate दिया रहता है सर, कभी-कभी अपने को दो Rate of Duty दिया होगा, तो सर क्या लेने का, कौन सा वाला रेट लेने का। ठीक है, तो सबसे पहले ये डायग्राम एक्सप्लेन करता हूँ। क्या लिखा है sir, determination of rate of duty and exchange rate, मतलब कौन से टाइम पे हम लोग exchange rate लेंगे और कौन से टाइम पे हम लोग Duty का रेट लेंगे। ठीक है, तो देखो दो केस है। इन केस ऑफ इंपोर्ट, अगर हम लोग गुड्स इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, और in case of export. Export वाला सिंपल है, तो सबसे पहले एक्सपोर्ट देख लेते हैं कि से फॉर एग्जांपल अगर मैं गुड एक्सपोर्ट करता हूँ, ठीक है, इंडिया के बाहर अगर मैं कोई गुड्स एक्सपोर्ट करता हूँ, तो सर Duty कब का लेने का, किस दिन का हम लोग Duty लेंगे, तो date of let export order, मतलब जिस दिन मैंने एक्सपोर्ट ऑर्डर पास कर दिया, जिस दिन का, ठीक है, उस दिन का हम लोग क्या करेंगे सर, Duty ले लेंगे। और exchange rate कब का लेंगे, तो date of shipping, date of shipping bill, तो जिस दिन का हमारा शिपिंग बिल प्रेजेंट होगा, जिस दिन हम लोग शिपिंग बिल प्रेजेंट करेंगे उस दिन का हम लोग क्या ले लेंगे सर, exchange rate. ठीक है, तो ये हो गया in case of export. Okay, अभी यहां देखो sir, in case of import, अगर इंपोर्ट किया तो अपने को दो चीजें समझना पड़ेगा कि जब भी हम लोग गुड्स इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, तो देखो जब इंपोर्ट करते हैं तब का मैं सिनेरियो बताता हूं। से फॉर एग्जांपल ये अपना इंडिया है, ठीक है, ये इंडिया है, हम लोग ने गुड्स क्या किए सर, हम लोग ने गुड्स किए इंपोर्ट, ठीक है, ये इंपोर्ट किए ना, इंपोर्ट के बाद ये जो custom पोर्ट है, यहाँ हम लोग क्या कर सकते हैं सर, यहाँ हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो फिर वो हम लोग होम कंजम्पशन के लिए लेकर जाए, मतलब डायरेक्टली हमारी फैक्ट्री में लेकर जाए बिजनेस प्लेस पे, या तो फिर उसको हम लोग रख सकते हैं सर वेयर हाउस में। ठीक है, दो केस हो सकता है। जो भी गुड्स हम लोग ने इंपोर्ट किए हैं उसको डायरेक्टली हम लोग होम कंजम्पशन के लिए ले लें, या फिर उसको वेयर हाउस में रखें और फिर वेयर हाउस से हम लोग एक महीने के बाद या दो महीने के बाद या फिफ्टीन डेज के बाद हम लोग फिर होम कंजम्पशन के लिए लेकर जाएं। ठीक है, तो ये दो सिनारियो हो सकता है जब हम लोग गुड्स क्या कर सकते हैं सर, इंपोर्ट करेंगे तब। ठीक है, तो ये दोनों भी केस में हम लोग को कौन सा डेट और कौन सा exchange rate लेना है वो देखो। तो in case of goods import, अगर गुड्स हम लोग क्या कर रहे हैं सर, इंपोर्ट कर रहे हैं, तो पहला क्या लिखा है, if goods enter for home consumption, हम लोग के लिए किसके लिए कर रहे हैं सर, होम कंजम्पशन के लिए कर रहे हैं, मतलब डायरेक्टली। ठीक है, तो यहां देखेंगे सर हम लोग बिल ऑफ एंट्री कब प्रेजेंट किया। ठीक है, तो यहाँ क्या लिखा है, bill of entry बिल ऑफ एंट्री हम लोग कब प्रेजेंट करेंगे? तो समझो बिल ऑफ एंट्री हम लोग ने आफ्टर प्रेजेंट किया है, मतलब हमारा वेसल, व्हीकल या फिर एयरक्राफ्ट अराइव हुआ उसके बाद हम लोग ने बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट किया। तो Duty कब का लेंगे सर? तो Duty भी date of filing of bill of entry और exchange rate भी कब का लेंगे? Date of filing of bill of entry. तो इतना याद रखना है, अगर आफ्टर रहेगा तो बिल ऑफ एंट्री लेना है अपने को, ठीक है। तो Duty भी कब का लेंगे सर? बिल ऑफ एंट्री का, और exchange rate भी कब का लेना है? बिल ऑफ एंट्री का। बट समझो सर बिल ऑफ एंट्री जो हम लोग ने प्रेजेंट किया है ये presented before arriving of vessel, aircraft और व्हीकल, ठीक है। मतलब हम लोग बिल ऑफ एंट्री हम लोग ने पहले ही प्रेजेंट कर दिया। तो अगर पहले प्रेजेंट किया तो अपने को देखना पड़ेगा कि हम लोग ने जो भी गुड्स इंपोर्ट किए हैं ये इंपोर्ट कैसे किए हैं। अगर इंपोर्टेड बाय वेसल रहेगा, अगर समझो मैं वेसल से इंपोर्ट कर रहा हूँ, है ना, तो Duty कब का रहेगा सर? तो Duty कब का लेंगे? तो ग्रांटिंग ऑफ एंट्री इनवर्ड। क्या होता है ना सर, जब आप, आप कस्टम सी में आते हो, ठीक है, तब हम लोग को अंदर एंटर करने के लिए एंट्री बिल फाइल करना पड़ता है, that is granting of entry inward, कि मुझे अंदर आने दो। तो Duty कब का लेंगे? जिस दिन हम लोग ने फाइल कर दिया सर, एंट्री इनवर्ड फाइल कर दिया, उस दिन का हम लोग को क्या लेना है? Duty लेना है। और सर exchange rate कब का लेना है? तो exchange rate लेंगे हम लोग जब बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो बिल ऑफ एंट्री जब हम लोग ने प्रेजेंट किया तब का हम लोग ले लेंगे exchange rate. और Duty कब का लेंगे? जब हमको ग्रांट हो गया, एंट्री इनवर्ड ग्रांट कर दिया कि हाँ आप अंदर आ सकते हो, उस दिन का हम लोग को क्या लेना है? Duty लेना है। इन केस ऑफ हम लोग किससे? वेसल से आ रहे तो, ठीक है, अगर मैं पहले प्रेजेंट करता हूँ, ओके। अगर इंपोर्टेड बाय व्हीकल या फिर एयरक्राफ्ट होगा तो क्या करने का? अगर व्हीकल या एयरक्राफ्ट होगा तो Duty कब का लेने का? तो date of arrival of vehicle और एयरक्राफ्ट, मतलब जिस दिन हमारा व्हीकल या एयरक्राफ्ट अराइव हो गया उस दिन का हम लोग को Duty लेने का। और exchange rate कैसे लेने का है sir? Exchange rate date of filing of bill of entry. मतलब यहाँ एक ट्रिक आपको अगर ये बात करूं कि समझो अगर हम लोग डायरेक्टली होम कंजम्पशन के लिए लेकर जा रहे हैं, डायरेक्टली होम कंजम्पशन के लिए लेकर जा रहे हैं, तो सर अपने को exchange rate, exchange rate कोई भी केस हो हम लोग को बिल ऑफ एंट्री का ही लेना है exchange rate, इतना याद रहा, ठीक है। अगर समझो मैं बिफोर कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ सर? बिफोर, बिफोर कर रहा हूँ तो मुझे देखना पड़ेगा मैं वेसल से कर रहा हूँ या फिर व्हीकल या एयरक्राफ्ट से कर रहा हूँ, है ना। अगर मैं वेसल या एयरक्राफ्ट से कर रहा हूँ तो क्या देखेंगे, अगर मैं वेसल से कर रहा हूँ तो Duty कब का लेने का है? एंट्री ऑफ इनवर्ड, ठीक है। और यहाँ Duty कब का लेने का है? जब अराइव हो गया तब का, ठीक है। तो ये हो गया in case of goods enter for home consumption. But कभी कभी क्या होता है सर, गुड्स हम लोग ने इंपोर्ट किए, ठीक है, फिर उसको रखे वेयरहाउस में, और फिर वेयरहाउस में रखने के बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, उसको होम कंजम्पशन के लिए लेकर जा रहे हैं, ठीक है। अभी ये वाले केस में क्या है, तो goods clear for warehouse, ठीक है, तो वेयर हाउस में रखे और वेयर हाउस से हम लोग क्लियर कर रहे हैं फॉर होम कंजम्पशन। ठीक है, तो क्लियर फ्रॉम वेयर हाउस। तो Duty कब का लेने का, तो Duty लेने का date of ex bond bill of entry. क्या होता है सर, जब वेयर हाउस में होते हैं ना, फिर वेयर हाउस से जब हम होम कंजम्पशन के लिए लेकर जाते हैं तब हम लोग को ex bond bill of entry file करना पड़ता है। तो Duty कब का लेंगे, जिस दिन हम लोग ने ex bond bill of entry file किया तब का हम लोग Duty ले लेंगे। और Exchange rate कब का लेंगे, तो date of presentation of goods, जब हम लोग ने गुड्स प्रेजेंट कर दिया उस दिन का क्या लेना है, Exchange rate लेना है। Is that clear? ठीक है, उसके बाद तो यहाँ हम लोग ने क्या देखा है सर कि किस दिन हम लोग को Exchange rate लेना है और किस दिन हम लोग को Duty लेना है। ठीक है, तो ये डायग्राम आप लोग अच्छे से याद कर लेना क्योंकि इसी के बेस पे आगे हम लोग को क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो चलिए एक क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर लास्ट टाइम हम लोग ने क्वेश्चन नंबर, अ, 3 किया था, अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 4 में, क्वेश्चन नंबर 4 में क्या दिया है देखो, सबसे पहले from the following particular given below find out the assessable value of imported goods under the Custom Act 1962। ठीक है, the cost of machine at the factory of exporter that is 25,000। Okay, the transport charges from the factory of exporter to the port for shipment. Okay, मतलब, अ, exporter की फैक्ट्री से हमारे पोर्ट तक के आने का ट्रांसपोर्टेशन का, लोकल ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा हुआ 650। ओके, ठीक है, और handling charges paid for loading the machine in the ship. अच्छा, शिप में लोड करने का खर्चा कितना हो गया सर अपने को 200 का। ठीक है, ये भी चलेगा। ठीक है, buying commission paid by importer, importer ने पे किया तो ये नहीं आने वाला हमारा। बाइंग कमीशन अगर importer ने पे किया तो नहीं आएगा। दूसरा, freight charges from export country to India, ये very very important sir. Freight charges, मैंने बोला था ना जब भी कोई गुड्स हम लोग इंपोर्ट करते हैं तो दो इंपॉर्टेंट कॉस्ट है जिसके बगैर हमारा गुड्स इंपोर्ट नहीं हो सकता। कौन सा कौन सा? एक तो हो गया सर हमारा फ्रेट, एक तो हो गया फ्रेट, और दूसरा क्या हो गया सर, इंश्योरेंस। ठीक है, तो ये वाले केस में अपने को क्या दिया है सर, अपने को फ्रेट दे दिया है क्वेश्चन में। ठीक है, और नीचे क्या लिखा है देखो, Exchange rate. तो exchange rate considered 1 euro equal to कितना, 81 एनआरआई, मतलब इंडियन रुपीस में अपने को 81 रुपीस दिया है। The actual insurance charges paid is not ascertainable. अगर नॉट असर्टेनेबल है तो देखो फ्रेट और इंश्योरेंस का लास्ट वीडियो में मैंने बताया था। ठीक है, अगर आप लोग को याद नहीं आ रहा है तो एक बार हम लोग वापस से देख लेते हैं कि किस तरीके से बताया था। तो यहाँ देखो सर, फ्रेट, फ्रेट का क्या था, अगर मैं वेसल या एयरक्राफ्ट से आता हूँ, ठीक है, तो कॉस्ट इज गिवन, अगर येस देन टेक एक्चुअल, अगर नहीं दिया है तो 20% ऑफ एफओबी। अभी बताओ सर, ये हमारा जो मशीनरी आ रहा है वो कैसे आ रहा है सर? वेसल से आ रहा है। कैसे पता चला? तो वो शिप में, शिप में हम लोग ने क्या कर दिया सर? लोड कर दिया। तो मतलब क्या लेने का है sir? If actual cost is given then take actual cost. But समझो इफ इंश्योरेंस की बात कर रहे हैं हम लोग, इंश्योरेंस क्या एक्चुअल कॉस्ट दिया है तो नहीं दिया है, तो कॉस्ट इज नॉट गिवन, तो कितना लेना है सर? 1.125% ऑफ एफओबी, ठीक है। और हमारा फॉर्मेट कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। एक्स फैक्ट्री कॉस्ट में हमारा जो भी फ्री अलोंग साइड रहेगा हम लोग लोकल पोर्ट चार्ज कर देंगे, फिर हम लोग को मिलेगा एफओबी प्राइस, और एफओबी में हम लोग फ्रेट और इंश्योरेंस क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, फिर अपने को मिलेगा सीआईएफ वैल्यू और exchange rate से कर देंगे मल्टीप्लाई, तो मिलेगा अपने को असेसेबल वैल्यू। तो यहाँ भी अपने को क्वेश्चन में क्या फाइंड आउट करना है, असेसेबल वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ देखो सर, अभी ये सॉल्यूशन में देखते हैं, तो इसका सॉल्यूशन किस तरीके से होगा। यस, क्वेश्चन नंबर 4, अपना कॉस्ट ऑफ मशीन कितना दिया है, दैट इज 25,000, है ना, कॉस्ट ऑफ मशीन 25,000। तो यहाँ सॉल्यूशन में किस तरीके से होगा देखो, तो ex factory price that is cost of machine कितना हो गया सर, 25,000। अभी हम लोग क्या करेंगे सर, लोकल जो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस है उसको हम लोग कर देंगे ऐड, दैट इज 650 और 200 हम लोग ने क्या कर दिया सर, ऐड कर दिया, ठीक है। अभी ये ऐड करने के बाद, ऐड करने के बाद अपने को मिलेगा sir FOB, FOB price, FOB price कितना मिला सर, 25,850। अभी इसमें क्या करेंगे सर, ये जो हम लोग को एफओबी मिला है 25,850, this is nothing but gross FOB। इसमें हम लोग दो चीज ऐड करने वाले हैं, एक क्या, एक तो फ्रेट चार्जेस और दूसरा हम लोग ऐड करेंगे इंश्योरेंस। अच्छा, फ्रेट चार्जेस ये क्या है सर, एक्चुअल दिया है तो हम लोग एक्चुअल लेंगे, दैट इज 2500। उसके बाद हम लोग इंश्योरेंस लेंगे, दैट इज 1.125% ऑफ ग्रॉस एफओबी। तो हमारा एफओबी कितना है, 25,850, तो 25,850 पे 1.125%, ठीक है। तो अपने को अमाउंट आएगा 290.81, ठीक है। अभी हम लोग क्या कर देंगे सर, ऐड कर देंगे 25,850 प्लस 2500 प्लस 290.81, तो टोटल अपने को सीआईएफ वैल्यू मिला दैट इज 28,640.81। अभी हम लोग इसको क्या करेंगे, exchange rate से मल्टीप्लाई कर देंगे, दैट इज 81 से हम लोग क्या कर देंगे सर, मल्टीप्लाई करेंगे, तो अपने को असेसेबल वैल्यू मिलेगा दैट इज 23,19,906, ठीक है। तो सर यहाँ दिक्कत क्यों नहीं आई क्वेश्चन में, बिकॉज ये वाले क्वेश्चन में अपने को एक ही exchange rate दिया था, ठीक है। तो सर आपने ये जो डायग्राम एक्सप्लेन किया है, ठीक है, कौन सा वाला, तो ये जो डायग्राम एक्सप्लेन किया ये कब आएगा, जब अपने को दो रेट और दो ड्यूटी दिया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जब हम लोग सॉल्व करने वाले हैं वो दो रेट और दो ड्यूटी का है। तो चलिए शुरू करते हैं next question, that is question number क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जब हम लोग सॉल्व करेंगे, क्या लिखा है देखो क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। तो the compute export duty from the following data. Okay, अच्छा अपने को यहाँ हम लोग गुड्स क्या कर रहे हैं सर, एक्सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। एफओबी प्राइस अपने को दिया है that is three lakh. Okay, shipping bill presented electronically, shipping bill हम लोग ने कब प्रेजेंट किया सर, ट्वेंटी नाइन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को, ठीक है। The proper officer pass the permitting of clearance and loaded of goods for export. इसका मतलब क्या है सर, लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर। तो लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर अपने को कब मिला सर, सेकेंड फरवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की। ओके, अभी यहाँ देखो अपने को क्या दिया है, exchange rate notified by CBIC and export duty as under, ठीक है। तो अपने को देखो यहाँ दो exchange rate दे दिया है और दो एक्सपोर्ट Duty का रेट दिया है, ठीक है। अभी यहाँ देखो सर ट्वेंटी नाइन जनवरी, ट्वेंटी नाइन जनवरी को हम, हम लोग ने क्या किया था सर, शिपिंग बिल किया था और उसका रेट कितना है सेवेंटी वन और ट्वेल्व परसेंट हमारा Duty है। Exchange rate is seventy one और ट्वेल्व परसेंट Duty है। अच्छा, उसके बाद सेकेंड फरवरी को क्या हुआ था सर, तो सेकेंड फरवरी को हमारा लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर पास हुआ था, ठीक है। तब का exchange rate कितना है सर, सेवेंटी और Duty कितना है एट परसेंट। तो सर अभी ये वाले केस में अपने पास दो दो चीजें हैं, तो लेना क्या है, तो देखो डायग्राम में ऊपर आओ ऊपर आओ ऊपर आओ, यस ये रहा डायग्राम, ठीक है। तो डायग्राम में देखो सर, अगर इन केस ऑफ एक्सपोर्ट होगा तो Duty कब का लेने का सर, जब लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर पास किया तब का, और exchange rate कब का लेने का है, जब शिपिंग बिल प्रेजेंट किया तब का, है ना। तो बताओ सर, अभी हम मुझे बताओ सर, हम लोग ने शिपिंग बिल कब दिया है, तो शिपिंग बिल ट्वेंटी नाइन है ना सर, तो ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का हमारा exchange rate लेना है अपने को, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन का exchange rate कितना है सर, सेवेंटी वन, तो ये हो गया सेवेंटी वन, ठीक है, ओके। और हम लोग को Duty कब का लेना है, तो सर जब हम लोग ने क्या किया sir, bill of entry present किया, बिल ऑफ एंट्री का हम लोग ने तो exchange rate ले लिया, और सर Duty कब का लेना है, तो लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर जब हम लोग ने पास किया तब का हम लोग को Duty लेना है, तो Duty कितना लेंगे, एट परसेंट, ठीक है। तो यहाँ देखो sir, F O B price is given in the question that is three lakh, ठीक है। Exchange rate से हम लोग क्या कर देंगे, उसको मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी वन, तो अपने को कितना आया सर, टू करोड़ थर्टीन लैक्स। ओके, टू करोड़ थर्टीन लैक्स में हम लोग क्या करेंगे सर, एट परसेंट निकालेंगे हमारा एक्सपोर्ट Duty, ठीक है। तो एक्सपोर्ट Duty निकाला तो एक्सपोर्ट Duty पेबल कितना हो गया सर, सेवनटीन लाख फोर थाउजेंड, ठीक है। तो इस तरीके से अगर अपने को दो एक्सचेंज फाइंड आउट करना पड़ेगा, इज दैट क्लियर, ठीक है। तो अगर आपको Valuation of Goods से रिलेटेड और भी क्वेश्चन चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा रहेगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और याद रहे फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करना भूलना मत। Thank you so much for watching this video.